Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज सुबह की प्रार्थना में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु आपको हर एक विपत्ति से बचाएगा, हर एक संकट से प्रभु आपको बचाएगा। एक वचन हम लोग देखेंगे भजन संहिता 18 और उसका 18 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
मेरी विपत्ति के दिन वह मुझ पर आ पड़े, परंतु यहोवा मेरा आश्रय था। आमीन।
दोस्तों, यहाँ पर परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार कहते हैं, भजनकार दाऊद कुछ इस प्रकार से कहते हैं कि विपत्ति के दिन वे मुझ पर आ पड़े। विपत्ति के दिन, एक समय ऐसा आया जब उसके जीवन में विपत्ति आ गई और चारों तरफ से उसे शत्रुओं ने घेर दिया, उसके विरोधी उस पर चढ़ पड़े। और परमेश्वर का वचन कहता है कि विपत्ति के दिन वे मुझ पर आ पड़े, परंतु यहोवा मेरा आश्रय रहा। मेरा जो शरण स्थान था वो यहोवा था, मेरा जो छुपने का स्थान था वो यहोवा था, मेरा जो आश्रय का स्थान था वो यहोवा था। स्वयं परमेश्वर सर्वशक्तिमान ईश्वर वो मेरा आश्रय बना, उसने मेरी हानि नहीं होने दी। उस संकट के दिन जब विरोधी मुझ पर आ पड़े थे तो उस दिन उसने मेरी हानि नहीं होने दी। मेरा प्रोटेक्टर वो बन गया, वो मेरा आश्रय रहा, मेरा शरण स्थान रहा। दोस्तों, आज सुबह में मैं आपसे कहना चाहूंगा कि विपत्ति के दिन, संकट के दिन, दुख के दिन, परेशानी के दिन, चिंता के दिन, बीमारी के दिन आप परमेश्वर को अपना आश्रय बना लें, आप परमेश्वर के करीब चले जाएं। उस दिन आप प्रभु की शरण ले लें, उस पर अपना भरोसा रखें, उसको अपना आश्रय बना लें। क्योंकि जब आप इस प्रकार से करेंगे तो प्रभु आपकी सहायता करेगा, आपकी मदद करेगा, आपका प्रोटेक्टर बन जाएगा, आपको छुड़ाएगा। और वे शत्रु, वे बीमारियां, वे समस्याएं, वे दुष्ट आपका कुछ भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि स्वयं सर्वशक्तिमान परमेश्वर आपका आश्रय होगा। एक और वचन देखते हैं, भजन संहिता 16 और उसका 8 पद लिखा है, मैंने यहोवा को निरंतर अपने सम्मुख रखा है। भजनकार कहते हैं कि मैंने यहोवा को निरंतर अपने सम्मुख रखा है, यानी कि मैं अपने जीवन में ऐसी चाल चलता हूं, मैं अपना जीवन इस तरीके से जीता हूं कि मानो परमेश्वर मेरे सम्मुख खड़ा हो। यानी कि अपना जीवन मैं उसके डर भय में बिताता हूं, मैं उसकी आज्ञाओं के अनुसार अपने जीवन को जीता हूं। यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है कि मैंने यहोवा को निरंतर पूरी लाइफ भर, पूरे जीवन भर, हर समय अपने सम्मुख रखा है, मानो वो मेरे सम्मुख खड़ा है। ये सोचकर वो अपना जीवन जी रहे हैं, इसलिए कि वह मेरे दाहिने हाथ रहता है, मैं कभी न डगमगाऊंगा। क्योंकि परमेश्वर को मैंने हमेशा अपने सम्मुख रखा है, निरंतर अपने सम्मुख रखा है, इसलिए वो मेरे दाहिने खड़ा रहता है, मेरी सहायता करने के लिए, मुझे बचाने के लिए, मुझे प्रोटेक्ट करने के लिए, मुझे आश्रय देने के लिए, मेरी सहायता करने के लिए वो मेरे दाहिने खड़ा रहता है, इसलिए मैं न डगमगाऊंगा। मुझे डरने की आवश्यकता नहीं है, मुझे डगमगाने की आवश्यकता नहीं है, मुझे घबराने की आवश्यकता नहीं, मुझे व्याकुल होने की आवश्यकता नहीं है, मुझे चिंतित होने की आवश्यकता नहीं, मुझे परेशान होने की आवश्यकता नहीं। चाहे कितनी भी बड़ी विपत्ति क्यों ना आ जाए, चाहे कितने भी बड़े दुख, कितने भी संकट क्यों ना आ जाए, परंतु मैं डगमगाऊंगा नहीं, क्योंकि यहोवा मेरा आश्रय है, वो मेरे दाहिने हाथ खड़ा रहता है, वो मेरे साथ में रहता है, वो मेरे साथ में बना रहता है। तो इसलिए तो भजनकार कहते हैं, चाहे मैं घोर अंधकार भरी हुई तराई से होकर जाऊं तो भी मैं हानि से न डरूंगा। क्यों नहीं डरेगा? क्योंकि उसने परमेश्वर को अपना आश्रय बना लिया है, क्योंकि उसने परमेश्वर को अपना शरण स्थान बना लिया है, क्योंकि परमेश्वर को उसने अपना छुपने का स्थान बना लिया है, क्योंकि परमेश्वर को वो अपने सम्मुख जानकर चलता है अपने जीवन में। इसलिए वो कहता है मुझे डरने की आवश्यकता नहीं है, मुझे घबराने की आवश्यकता नहीं है, मुझे डगमगाने की आवश्यकता नहीं है, मुझे व्याकुल होने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों, आज सुबह मैं आपसे भी कहूंगा कि परमेश्वर आपका शरण स्थान है, परमेश्वर आपका आश्रय का स्थान है। जीवन ऐसे बिताएं कि परमेश्वर की आज्ञा के अनुसार और परमेश्वर को निरंतर अपने सम्मुख जानकर अपने जीवन को व्यतीत करें, तो आपको भी डगमगाने की, आपको भी घबराने की, व्याकुल होने की, चिंतित होने की आवश्यकता न पड़ेगी, क्योंकि स्वयं सर्वशक्तिमान परमेश्वर फिर आपकी ओर होगा, आपके दाहिने होगा। फिर आपको घबराने की आवश्यकता न होगी। आपको प्रोटेक्ट करने के लिए, आपको बचाने के लिए, हर एक विपत्ति से, हर एक संकट से, हर एक दुख से, हर एक बीमारी से आपको बचाने के लिए प्रभु आपके साथ में है। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
जी, मेरा नाम संतोष जायसवाल है, मैं मुंबई का रहने वाला हूँ। मेरी एक गवाही है जो मैं यह बताना चाहता हूँ कि मैं पिछले कई सालों से, लगभग 4 से 5 साल हो चुके थे, पर मैं कभी विदेश जाने के बारे में मैं सोचा तक नहीं था। और मेरे मन में ऐसा ख्याल आया कि नहीं, मुझे इंडिया के बाहर जाकर काम करना चाहिए। मुझे शॉर्ट टर्म के लिए वीज़ा मिल चुका है कतर के लिए, और मुझे वहाँ पर बहुत अच्छा लग रहा है और मेरी सैलरी भी काफ़ी अच्छी है शॉर्ट टर्म के लिए। तो मैं पास्टर pk और सिस्टर amrita का मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ, जिन्होंने मेरे लिए प्रेयर की और उनकी प्रार्थना के कारण मैं आज कतर में हूँ। और बस मेरी यही प्रार्थना है कि प्रभु यीशु मसीह सिस्टर और ब्रदर को इसी तरह से प्रार्थना करते रहें, ताकि लोगों के जीवन में आने वाले दुखों और उनको होने वाले लाइफ में परेशानियों से छुटकारा मिले। Praise the Lord. Thank you Lord Jesus.
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर सुबह के लिए जो प्रभु यीशु मसीह ने हम सब के जीवनों में दी है। और मैं आशा करती हूँ आप सब ने प्रभु के वचन को सुनकर आशीष पाई और बहुत कुछ सीखा है। सो आइए हम सब मिलकर आज की सुंदर सुबह में प्रभु से प्रार्थना करें।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद प्यारे प्रभु जी। हम सबके जीवनों में राज करने वाले हमारे उद्धारकर्ता, हमसे प्रेम करने वाले प्रेमी प्रभु, हम सबकी देखभाल करने वाले हमारे रखवाले प्रभु यीशु, आपका धन्यवाद करते, स्तुति करते, महिमा करते प्रभु, तारीफ करते, धन्यवाद, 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 धन्यवाद देते प्रभु अपने हृदय से परमेश्वर। हाँ मेरे यीशु मसीह, आपके जैसा कोई नहीं प्यारे अब्बा, जो हमसे प्रेम करे पिता, जो हमारे संग संग चले, जो हमारा आश्रय बन गया प्रभु। हाँ मेरे खुदावंद, तो हमारा आश्रय है, तो हमारा शरण स्थान है, तो हमारे छिपने का स्थान है, तो हमारी मजबूत और दृढ़ शहरपनाह है प्रभु। Thank you Lord Jesus, thank you Father. धन्यवाद परमेश्वर, you are our strength Father. धन्यवाद प्रभु, तू हमारी सामर्थ्य है पिता परमेश्वर। प्रभु आज की सुबह में जितने भी भाई बहन, बच्चे, बुजुर्ग प्रभु इस प्रार्थना को सुन रहे हैं, यीशु तेरे पवित्र नाम से वो आशीष पाए पिता, तेरी उपस्थिति को महसूस करे प्रभु। हाँ मेरे खुदावंद, इस सुबह में परमेश्वर तेरे वचन के अनुसार प्रभु तू हमारे मध्य उपस्थित है और हम सब अपने हाथों को उठाकर तेरा धन्यवाद करते हैं, तेरी महिमा करते हैं, बड़ाई करते हैं प्रभु। Lord Jesus, thank you Father. धन्यवाद परमेश्वर पिता, आप अपने हाथों को प्रभु हम सब के ऊपर बढ़ाएं पिता। यस my Lord प्रभु जी, प्रभु धन्यवाद प्रभु, अपने सामर्थ्य हाथ को परमेश्वर, उस पावरफुल हैंड को प्रभु आप हम सब के ऊपर रखें मेरे खुदावंद। Thank you father, धन्यवाद प्यारे परमेश्वर, रात की अच्छी नींद, सुरक्षा, विश्राम के लिए यीशु मसीह जो आपने हम सबको दिया प्रभु, धन्यवाद करते हैं यीशु कि सच में ये नया दिन प्रभु तेरी दया के द्वारा हमने देखा प्रभु। और परमेश्वर इस सुबह में चाहते हैं, इस दिन में चाहते हैं, हर एक क्षण हर एक पल में प्रभु तेरी प्रेजेंस को, तेरे गाइडेंस को प्रभु, तेरी सुरक्षा को प्रभु यीशु मसीह, और प्रभु उस कार्य को प्रभु कि जो तेरी ओर से प्रभु हमारे जीवन में होना है, उन प्लान्स को प्रभु हम चाहते हैं कि आज के दिन में फुलफिल हो पिता परमेश्वर। हमारी इच्छा नहीं वरन प्रभु सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ प्यारे यीशु आपकी इच्छा हम सब के जीवनों में पूरी हो। आपकी भली और उत्तम इच्छा प्रभु हम सब अपनी लाइफ में चाहते हैं कि वो हमारे जीवन में हो पिता। Thank you Lord Jesus. मैं प्रार्थना करती हूँ आज के दिन में अच्छा स्वास्थ्य प्रभु इन भाई बहनों के लिए मांगते हैं, इनके लिए गाइडेंस को मांगते हैं, इनके लिए प्रभु आपकी प्रोटेक्शन, आपका लहू का बाड़ा प्रभु जी हम इनके और इनके परिवार में प्रभु जी तेरा लहू प्रभु लगाते प्रभु। जिस प्रकार प्रभु जी प्रभु हमने देखा प्रभु कि मिस्र में जिस घर में प्रभु इजरायली लोग थे प्रभु, जिस पर मेमने का लहू लगा वो उनको तूने सेव किया, क्योंकि वो तेरे आश्रय में, क्योंकि उनका आश्रय आप बने प्रभु, क्योंकि परमेश्वर प्रभु आप उनका शरण स्थान बने प्रभु। और हर एक जन प्रभु तेरी शरण में आकर तेरे पवित्र लहू में सुरक्षा में कवर हुआ, उसी प्रकार प्रभु तेरी सुरक्षा में प्रभु हम इन्हें कवर करते यीशु के नाम से। Thank you Lord. आने जाने में आप इनके संग संग चले, संग संग आए प्रभु, ताकि ये सेफ एंड प्रोटेक्ट रहे। दुर्घटना, एक्सीडेंट, हर प्रकार के नुकसान, हर प्रकार के फ्रॉड से आप इन्हें बचाएं परमेश्वर पिता। जो वचन आज आपने बातचीत किया है सच मेरे प्रभु, जिस जिस प्रकार भजनकार दाऊद विपत्ति के दिन में प्रभु इस बात को कहते कि विपत्ति आ पड़ी परंतु यहोवा मेरा आश्रय था, उसी प्रकार यीशु आज ये भाई ये बहन अपने मुंह से इस बात की घोषणा करे, ये कन्फेस करे प्रभु कि आप हमारे शरण स्थान है, आप हमारा आश्रय है प्रभु। हाँ मेरे खुदावंद, किसी भी बात के लिए प्रभु ये डरे नहीं, घबराए नहीं, कोई भी विपत्ति, कोई भी मुश्किल, कोई बीमारी, कोई भी दुर्बलता, असफलता प्रभु, कर्जे, बीमारियां प्रभु जी, इन्हें प्रभु डगमगाने न पाए। ये विपत्ति टल जाए यीशु मसीह के नाम से, ये विपत्ति दूर हो जाए यीशु मसीह के नाम से। और खुदा, क्योंकि आप इनके आश्रय हैं, आप इनके शरण स्थान है प्रभु, धन्यवाद करते हैं प्रभु। मैं दुआ करती हूँ जो भी संकट, जो भी प्रॉब्लम इनके लाइफ में अभी है परमेश्वर, हम उनके लिए दुआ करते हैं पिता। इस प्रॉब्लम के समय प्रभु जी आपके लोग विश्वास में इस बात को घोषणा करते हुए कहें पिता कि आप उनके आश्रय हैं। हाँ प्रभु, ताकि वो विपत्ति से बाहर निकल सके। आपका दाहिना हाथ प्रभु, वो धर्म में दाहिना हाथ प्रभु आपने इनके लिए बढ़ाया है ताकि उस विपत्ति से आप उन्हें निकालें। पतरस को प्रभु यीशु जब वो डूब रहा था तो उन्हें अपने हाथ को बढ़ाया, उसे निकाल लिया। उसी प्रकार यीशु मसीह इन भाई बहनों को भी इस विपत्ति, इस संकट, इस मुश्किल, इस बीमारी, इस दुर्बलता, इस कर्जे से प्रभु आप बाहर निकाले पिता। Thank you Lord Jesus, thank you Father. आज का दिन इनके लिए आशीषों भरा होने पाए। आज के दिन में ये आपकी सामर्थ्य को महसूस करें। आज के दिन में दुष्ट के कार्य, उसके हर प्रकार की बातें नष्ट हो जाए यीशु मसीह के नाम से। पिता तेरे लोग बढ़े प्रभु, वो ग्रो अप हो, वो ग्रो अप हो आपकी होलीनेस में, आपकी प्रेजेंस में, आपके वचन में, आपका पिता आपकी फेलोशिप में वो ग्रो अप होते जाएं पिता, बढ़ते जाएं पिता परमेश्वर। लॉर्ड मैं प्रार्थना करती हूँ आज प्रभु इनके जीवन में जो भी इनका वीक पॉइंट है उसमें परमेश्वर आप प्रभु उस वीक पॉइंट को इस्तेमाल करें इनके लिए स्ट्रांग बनने के लिए पिता। धन्यवाद पिता, धन्यवाद पिता, सब कुछ आपके हाथों में देते हैं। आप प्रभु इनकी विनती प्रार्थना का उत्तर हाँ आमीन में दीजिए प्रभु। आज की ज़रूरतों को पूरा कीजिए। आज के दिन में इनको रास्तों को दिखाए प्रभु। आज के दिन में प्रभु इनसे बातचीत करे प्रभु। आज के दिन में प्रभु आप इन्हें प्रभु पूर्ण रीति से शिफा प्रदान करें प्रभु। Thank you Jesus, धन्यवाद। एक एक विनती जो आशा उम्मीद के साथ में तेरे लोग, तेरे प्रेमी लोगों ने भेजे हैं, धन्यवाद पिता। एक एक प्रार्थना सुनी गई है पिता, उसका उत्तर हाँ में आया है प्रभु। धन्यवाद पिता। जिन्होंने आपके राज्य में हर्ष आनंद के साथ में प्रभु तेरे लोगों ने प्रभु तुझसे प्रेम करने वालों ने प्रभु अपने बीज को प्रभु तेरे राज्य में बोया है। यीशु मसीह राज्य का बीज परमेश्वर जो बोया है प्रभु यीशु अपने जीवन में प्रभु जी उस बीज का फल वो देखें, 100 गुना फलवंत होकर वो उनके फैमिली में, उनके लाइफ में, उनके बच्चों की लाइफ में ग्रो अप हो पिता, वो आशीषित हो और प्रभु वो मल्टीप्लाई हो यीशु के नाम से। Thank you Lord Jesus. सब कुछ आपके हाथों में देते हैं प्रभु, आपने हम सब की सुनी है पिता।
हम चाहते हैं कि हम सब भी आपकी आवाज़ को सुने पिता। Thank you Lord Jesus. आप बातचीत करें पिता, एक एक के हृदय में होली स्पिरिट आप बात करें। धन्यवाद करते हैं, सब कुछ तेरे हाथों में सौंपते हुए प्रार्थना यीशु मसीह के नाम से मांग लेते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।
दोस्तों, आप हमें फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें जिसका यूजरनेम है @hindibiblemessage। और इस वीडियो को like, comment, share and subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।